हेलो एवरीवन, सीजी में जो भी एग्ज़ाम होने वाला है, चाहे CGPSC से CG Vyapam से, तो आपको नोटिफिकेशन कहाँ से मिलेगा चलिए मैं आपको बताता हूँ। गूगल में सबसे पहले आपको सर्च करना होगा, यहाँ पे आपको पूरी जानकारी मिलेगा। तो हम यहाँ पे सर्च करते हैं CG Vyapam का, ठीक है। तो यहाँ पे हम CG Vyapam जो है वेबसाइट में ओपन कर लेंगे। तो देखो फर्स्ट आपको यहाँ पे लिखा हुआ है C G Vyapam dot C G C G government. यहाँ से ओपन करने के बाद ये इसका ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाता है। तो ये जो प्रेस रिलीज है, जितना भी नोटिफिकेशन जो गवर्नमेंट निकालती है CG Vyapam के थ्रू, उसमें पूरी जानकारी आपको मिलेगा। देखिए पूरी जानकारी यहाँ पे है सी पटवारी का जितने भी एग्ज़ाम है। ये ऑनलाइन एप्लीकेशन में आप जो फॉर्म फिलअप करेंगे, जैसे यहाँ पटवारी का दिया है, राज्य वन निगम का दिया, ये सभी यहाँ से आप फिलअप कर सकते हैं। तो इसका पूरा जो एडमिट कार्ड आएगा एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप करने के बाद, वो यहाँ पे दिया रहता है। तो यहाँ पे आप पूरा लिस्ट यहाँ से चेक कर सकते हैं, पूरी जानकारी, रिजल्ट, दावापत्ति सब दिया रहता है। तो चलिए हम इस वीडियो में हम पटवारी के एग्ज़ाम को कैसे फॉर्म को फिलअप करेंगे, केयरफुली पूरा एक एक चीज़ रजिस्ट्रेशन से लेके प्रिंट आउट तक का पूरी जानकारी मैं बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमने विज्ञापन वन में देखा, यहाँ पे आपको जो पहले मैंने वीडियो बनाया था उसमें आपको दिखा चुका हूँ कि क्या क्या पोस्ट दिया है। विज्ञापन टू में भी सेम यही दिया है कि कौन से ज़िले के लिए कितना पोस्ट निकला हुआ है, कौन कौन से ज़िला में नहीं दिया है। तो पूरा इंस्ट्रक्शन आप उस वीडियो में जाके देख सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन पे मैं लिंक दे दिया हूँ। तीसरा जो है विज्ञापन में बताया गया है कि हम इसको कब से फॉर्म को भरना है। तो थोड़ा लोड ले रहा है, थोड़ा वेट करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं, थोड़ा पीडीएफ लोड लेते हैं। देखिए ये फॉर्म का डेट पता चल जाएगा कि ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि जो है आज चार अप्रैल से प्रारंभ हो चुकी है। ये देखिए आज चार अप्रैल है और अंतिम जो है बाईस अप्रैल को है रात के साढ़े बारह बजे, सॉरी बारह बज के उनचास मिनट तक। अगर आपसे कुछ गलती हो जाती है तो आप त्रुटि सुधार कर सकते हैं, लेकिन आपको कोई गलती नहीं करना है। फॉर्म को आराम से भरिए, ठीक है। फिर भी अगर थोड़ा बहुत ही डेट ऑफ बर्थ कोई भी चीज़ में अगर गलती हो जाती है तो आप जो है थर्ड पॉइंट थ्री त्रुटि सुधार दिए, यहाँ पे आप जो है तेईस से पच्चीस मार्च के बीच में आप त्रुटि सुधार कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पे परीक्षा की तिथि जो है कब दिया गया है, दस अप्रैल को परीक्षा की तिथि संडे है, इस दिन एग्ज़ाम होगा आपका। इसका टाइमिंग भी दिया हुआ है दस से एक बज के पंद्रह मिनट तक, ठीक है। तीन घंटे का एग्ज़ाम होता है, लगभग प्रदेश के अट्ठाईस जिलों में होगा बोल रहे हैं। इसमें कुछ शुल्क रखा गया है, परीक्षा शुल्क जो जनरल कैटेगरी के लिए साढ़े तीन सौ, ओबीसी के लिए ढाई सौ और एस टी एस सी निःशक्त जन के लिए दो सौ रुपये है। बाकी इंस्ट्रक्शन यहाँ से आप ओ एम आर शीट क्या क्या त्रुटि होने पर नहीं दिया जाएगा, ये पूरी इंस्ट्रक्शन दिए हुए। सबसे इम्पोर्टेंट होता है यहाँ पे कोई भी फॉर्म भरते हैं तो उसका एक फ़ोटो और इमेज का साइज़ होता है, यहाँ पे फ़ोटो का साइज़ सबसे इम्पोर्टेंट होता है। देखिए फ़ोटो का साइज़ दिया है, स्वयं का फ़ोटो जो है रंगीन होना चाहिए और ये जो है स्कैन किया होना चाहिए। जो इसका मिनिमम साइज़ होगा और अधिकतम दोनों दिया है, अधिकतम चार साठ के भी होना चाहिए और मिनिमम जो है चालीस के भी, इन दोनों के बीच में रहेगा तो सही रहता है। इसी तरह आपका सिग्नेचर के लिए भी सेम दिया है। देखिए चालीस से बीस के बी के बीच में होता है। इसको कैसे बनाया जाता है उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, वहाँ आप जाके देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे दिया हुआ है क्या क्या पात्रता है, कैसे कैसे करना है, ये मैं स्टेप आपको नेक्स्ट में बताऊंगा, ठीक है। तो थोड़ा सा और नीचे देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें। देखिए यहाँ पे मूल्यांकन के बारे में बताया कि आपने कितना आंसरों का सही जवाब दिया है, कितना आपने जैसे 150 क्वेश्चन में आपने 104 सही का जवाब दिया, ठीक है। तो ये पूरी आपको कैलकुलेशन बताता है कि बाईस का आपने गलत दिया, जिसका अगर एक चौथाई कट जाता है तो कितना नंबर आएगा, कैसे माइनस होगा, ये पूरा जो है मूल्यांकन जो निकाला जाता है इसी के आधार पर मेरिट लिस्ट बनाया जाता है, ठीक है। मेरिट लिस्ट बन के आपका टॉप टेन लिस्ट निकालते हैं। बाकी देखिए परीक्षा परिणाम, जब जो फॉर्म भरेंगे हम जब तक वेरिफिकेशन नहीं हो जाता तब तक ये फॉर्म को संभाल के रखना है। पूरा परीक्षा का आपका स्थल दिया हुआ है कि कौन-कौन सी जगह पे कौन-कौन सा कोड है, पूरा बना हुआ है। तो आप इंस्ट्रक्शन पे देख सकते हैं कौन से ज़िले में कौन से स्कूल कॉलेज जो भी है वहाँ पे दिया है। तो ये वाला तो विज्ञापन हो जाता है। उसके बाद में ये मेन है यहाँ पे सिलेबस। सिलेबस जो है सभी जितने भी पटवारी में जितने बार भी एग्जाम हुए सेम ही है कि यहाँ कंप्यूटर पे देखिए बीस नंबर का कंप्यूटर आता है, हिंदी और इंग्लिश जो है दस दस नंबर का रहता है फ्रेंड। और जो सबसे इम्पोर्टेंट है मैथ्स का, जो रीजनिंग सॉरी एप्टीट्यूड पार्ट है वो तीस नंबर का होता है और रीजनिंग पार्ट पंद्रह, मतलब अच्छा स्कोरिंग करना है सबसे अच्छा तो मैथ्स, एप्टीट्यूड और रीजनिंग रहता है जो फोर्टी फाइव नंबर में आप अच्छा खासा स्कोरिंग कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सामान्य ज्ञान की बात देखें तो देखिए सामान्य ज्ञान में लगभग पैंतीस क्वेश्चन आता है, जिसमें से आपका राजनीतिक ज्ञान मतलब कॉन्स्टिट्यूशन दिया हुआ है, इंडियन हिस्ट्री दिया है जो डेप्थ में आपको पूछेगा राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में, इंडियन जियोग्राफी है, इंडियन क्या इकोनॉमिक है, सामान्य विज्ञान, साइंस के बारे में भी दसवीं लेवल तक का क्वेश्चन पूछा जाता है। बाकी करंट अफेयर जो है छत्तीसगढ़, अंतर्राष्ट्रीय पूरी जानकारी आपको करंट अफेयर भी डेली पढ़ते रहना है, तभी ये जो है वो फील होगा। बाकी छत्तीसगढ़ की सामान्य जो सिंपल जानकारी है देखिए ये करंट अफेयर को बताया गया है, सिंपल रहता है, कोई ज़्यादा वो नहीं है, ठीक है। बहुत ही पंद्रह नंबर का क्वेश्चन रहता है, आप अच्छे से डेली पढ़ेंगे तो बन जाएगा। और छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी ज़्यादा नहीं था, पंद्रह नंबर का रहता है, तो आप छत्तीसगढ़ को भी अच्छे से पढ़ सकते हैं। कितना पढ़ना है उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया है कि कितना सफिशिएंट कौन कौन से पार्ट मैंने जितने भी अभी दो तीन चार पाँच सालों का जितना भी एग्जाम हुआ है, दस तेरह चौदह सत्रह, सबको मैंने एक पार्ट निकाला है कि सबसे ज़्यादा करंट अफेयर्स और छत्तीसगढ़ से कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब आता है यहाँ पे और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, क्या क्या चीज़ है वो भी देख लेते हैं।
तो यहाँ पे हम ओपन किए तो यहाँ पे देखिए बस यही कि फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, ये मैं आगे फॉर्म में बताऊंगा। उसके बाद में एक सैम्पल इंस्ट्रक्शन दिया रहता है कि फॉर्म किस टाइप का होता है, कैसे कैसे फिलअप करना होता है, ये आपको मैं भर के दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना है, ठीक है। तो इसको भी मैं क्लोज़ कर देता हूँ क्योंकि ये मैं भर के दिखाऊँगा आपको। तो नेक्स्ट देखते हैं, बैंक का ये इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि कैसे कैसे आप जो है बैंक से पेमेंट करेंगे, नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड, सभी ये सब दिया रहता है। सभी के पास में आजकल डेबिट कार्ड जो एटीएम बोलते हैं वो सभी के पास में दिया रहता है। तो आप यहाँ से यूज़ करके फॉर्म भर सकते हैं। बहुत लोग जो है कैफ़े जाके फॉर्म भरते हैं, उससे अच्छा कि आप स्वयं अपना फॉर्म जो है स्वयं भर सकते हैं। एक बार थोड़ा सीखना रहता है तो भर सकते हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट है, चले एप्लीकेशन फॉर्म को भरते हैं। तो यहाँ पे फॉर्म को भरने के लिए देखिए सबसे पहले यही पूछा गया है क्या आपके पास में शैक्षणिक योग्यता है। शैक्षणिक योग्यता में दिया गया जैसे इसमें मिनिमम जो है ट्वेल्थ पास बोला है और एक साल का कंप्यूटर होना चाहिए, चाहे डीसी हो पीजीडीसी, ये होगा तभी आप हाँ करके आगे फिल करेंगे। यहाँ पूछा क्या छत्तीसगढ़ के आप निवासी हैं। देखिए शैक्षणिक योग्यता में वही आप अच्छे से पढ़ लेंगे, जो फॉर्म है उसमें दिया हुआ है, बारहवीं वाले भर सकते हैं, बट कंप्यूटर होगा तभी भरिए, नहीं तो मत भरिए, क्योंकि बारहवीं की के साथ साथ कंप्यूटर जो है कंपलसरी इसमें किया गया है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट में देखते हैं। यहाँ पे पूछा है छत्तीसगढ़ के आप निवासी हैं क्या, तो हाँ करना है। उसके बाद में फ्रेंड सबसे इम्पोर्टेंट ये दिया है किस ज़िले से, छत्तीसगढ़ का आप किस ज़िले के निवासी हैं। पहले क्या होता था, एक साथ देता था, जैसे मेरिट बनता था उसके हिसाब से पोस्टिंग होता था। ये ज़िले वाइज कर दिया गया है। जैसे मैं राजनांदगांव को, तो राजनांदगांव मैंने यहाँ पे फिल कर दिया है। इस बार रायपुर और बिलासपुर के लिए नहीं दिया हुआ है क्योंकि पोस्ट वहाँ नहीं है। तो राजनांदगांव चॉइस करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले तो आपको फ़ोटो को अपलोड करना है, जो मैंने बताया था चालीस से साठ के बीच होना चाहिए, सिग्नेचर बीस से चालीस के बीच होना चाहिए। सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ कैंडिडेट का नाम पूछा है, कैंडिडेट का नेम वही जो दसवीं में आपको दिया हुआ है वो चीज़ फिल करना है। आपका father name, mother, father name, mother name या जिसका हस्बैंड नेम भी डाल सकते हैं। मेल फीमेल जेंडर, देखिए S T S C O B C caste सभी आप लाइन से स्टेप टू स्टेप फिल कर सकते हैं। Creamy layer non creamy layer है, आपको बस थोड़ा सा ध्यान देना है कि किसमें क्रीमी क्रीमी लेयर आता है, कौन से में नॉन क्रीमी लेयर आता है, ठीक है। अधिकतर जो है नॉन क्रीमी लेयर फॉर्म में भरते हैं। ये भूतपूर्व सैनिक का बात होता है, जो रिटायरमेंट जो रहते हैं सैनिक उस उन लोग के लिए रहता है, भूतपूर्व सैनिक वो लोग आते हैं। यहाँ पे फीस ऑटोमेटिकली आ जाता है। अब यहाँ पे आपको मैरिड स्टेटस डालना है कि आप कौन से हैं। देखिए कास्ट के हिसाब से आपको फीस ऑटोमेटिक आ जाता है, आप मैरिड है तो मैरिड डालिए, नहीं तो नॉन मैरिड अनमैरिड डाल सकते हैं। यहाँ पे केयरफुली हाउस नंबर स्ट्रीट जो भी है, छत्तीसगढ़ में कौन से ज़िले से हैं, वो चीज सब चीज़ को पिन कोड डालेंगे तो पूरा इन्फॉर्मेशन और आ जाता है। यहाँ पे पूछा है आप शहरी अर्बन है या ग्रामीण, ये बेसिक रहता है, सबसे इम्पोर्टेंट है ये एग्ज़ाम सिटी एवरीवन। तो सबसे सही फिलअप करना है, अगर गलत होगा तो आपको दूसरी जगह एग्ज़ाम देना जाने पड़ सकता है, इसलिए इसको केयरफुली फिल कीजिए ताकि आपको गलत ना हो। और I agree करके जो कैप्चा कोड लिखा हुआ है रैन, बस उसको फिलअप करना है और सबमिट करना है। उसके बाद में थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन और देगा कि आपका जो फॉर्म फिल जो जो जानकारी दिया वो ये ये चीज़ है तो सही है, तो आप क्लिक कीजिए और पेमेंट करके सक्सेसफुल कर लेंगे। यहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि जब फॉर्म भरते टाइम आपको कोई भी प्रमाण पत्र नहीं देना है, सिर्फ जानकारी देना है जो सही होना चाहिए। असत्य गलत जानकारी होने पे जवाबदारी स्वयं की होगी, इसलिए एक बार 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 चेक कर लीजिए अपनी योग्यता, सब चीज़ भर्ती नियमों को, तभी फॉर्म को भरिए। फॉर्म रजिस्ट्रेशन से प्रिंट आउट तक का जो भी फॉर्म है उसको संभाल के रखिए। एक एप्लीकेशन आपको प्राप्त होगा, आप चाहे तो कभी भी इसको ट्रैक करके निकाल सकते हैं, तो यहाँ पे एप्लीकेशन डाल के कर सकते हैं। अगर चाहे तो आपका पेमेंट अगर कुछ प्रॉब्लम हो जाता है तो आप पेमेंट को भी चेक कर सकते हैं टेक ट्रांजैक्शन पेमेंट से, ठीक है।